Universal News Timeline में आप सबका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रुमीत कौर दत्ता। Jammu Kashmir की जनता अपने चुने हुए नुमाइंदों से सिर्फ यही एक उम्मीद करती है कि जिस विकास के दावे कागज़ के पन्नों में किए जाते हैं वो ज़मीनी स्तर पर भी दिखाई दें, लेकिन केवल वो कथन ही किया जाता है, वो सामने ज़मीनी स्तर पर नहीं दिखाई देता। ऐसे ही राजनीतिक मुद्दों पे बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ Jammu Kashmir प्रदेश कांग्रेस कमेटी के Working President Raman Bhalla साहब हैं। सबसे पहले सर, बहुत बहुत मुबारकबाद आपको।
बहुत बहुत आपकी गुड विशेस, आप ही की मजबूती, आप ही की मदद के कारण हमारी प्रोजेक्शन हुई और दिल्ली वालों का ध्यान हम पे पड़ा। मैं सोनिया जी का और आपके माध्यम से रजनी पाटिल का, हमारे राहुल गांधी, प्रियंका गांधी का शुक्रिया अदा करता हूँ और मीर साहब का भी बड़ा सहयोग रहा। हम सब का शुक्रिया अदा करते हैं कि इस मंजिल पे पहुँचे हैं और आगे आप लोगों की मदद से काम करेंगे ताकि लोगों की दिक्कतों का समाधान ढूंढ पाए।
भल्ला साहब, कांग्रेस की छवि को आपके हाथों में दिया गया, आने वाले समय में क्या तस्वीर निकल कर सामने आएगी?
देखो, आगे चुनौतियों भरा समय है, लेकिन चुनौतियों से डर के, हवाओं के या तूफानों के डर से अगर मकान गिरने शुरू हुए तो लोग मकान बनाना बंद नहीं करते। चुनौतियाँ हैं, उसका मुकाबला करेंगे और मैं और मीर साहब मिल के रियासत में खुशहाली किस ढंग से हो पाए, नौजवानों को रोज़गार किस ढंग से हो, अपनी बात को अच्छे ढंग से उभारेंगे ताकि केंद्र प्रशासित हो या कोई प्रशासन हो, उसका ध्यान उसकी तरफ हो, लोगों की दिक्कतों का समाधान हो पाए, उसके लिए पूरा जोर हम यहाँ पे लगाएंगे।
मौजूदा सरकार की गलतियों को अगर हम बात करें जनता के सामने लाने के लिए विपक्ष एक अहम भूमिका निभाती है, लेकिन अगर हम बात करें तो इस समय क्या लगता है आपको, विपक्ष उतना मजबूती से सामने आ रहा है जनता की तकलीफों को सामने रखने के लिए?
की भूमिका तो आप पूरे हिंदुस्तान में देखो कि जिस ढंग से ये सरकार ऐसी है जो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस को बुलडोज कर रही है। डेमोक्रेसी का मतलब होता है कि डाइवर्जेंट व्यूज़ जो हो उसको भी सरकार को देखना पड़ता है, लेकिन जब सरकार, लोग मजबूर हो गए, संघर्ष करते हैं, तो ये बात सुनने के लिए सरकार तैयार नहीं। और किसानों की अगर बात करें तो गाड़ियों के नीचे रौंदना इनको पड़ गया। और कल तक आप बोलते हो कि प्रशासन अपोजिशन का रोल क्या, प्रियंका गांधी एक आंधी की तरीके से आई, अपना रोल निभाया और <coughs> सरकार को, मंत्री के बेटे को अंदर करना पड़ा। इतना झूठ बोलते हैं, कल तक वो मानते नहीं थे कि बेटा उसमें शामिल है, मानना पड़ा। फिर यही उन्हीं की सरकार थी, सिट बनी, सिट में उन्होंने बताया कि ये इंटेंशनली लोगों को गाड़ी के नीचे कुचला गया। अब मंत्री का इस्तीफे की मांग है, आप देखो क्या होगा। तो इस ढंग से, जिस ढंग से हमारे सदन में हमारा मेंबर पार्लियामेंट बोलता है कि मेट्रो का काम हो गया, 90% हो गया, आप खुद ही बताओ यार, कोई समझदारी का सबूत, एक एमपी है वो तैयारी करके जाए, कहाँ पे मेट्रो है? कहीं भी दिखाई नहीं देती। 15 लाख कहीं पे दिखाई नहीं देता। तो इस ढंग से ये जुमलेबाजों के ज़रिए अपनी सत्ता तक जो पहुँचे है, और लेकिन पहुँचते ही नौजवानों का गला रौंद दिया और नौजवानों का रोज़गार छीन गया।
लेकिन भले से अगर हम बात करें तो अफवाहों का बाजार गर्म है और ये भी कहा जाता है कि कांग्रेस में अब वो मजबूती नहीं रही है कि वो जनता की तकलीफ़ों को समझ सके और उनकी आवाज़ बन सके।
नहीं, कांग्रेस में तो कांग्रेस को धीरे धीरे बनी। Jammu Kashmir में प्रॉब्लम्स हैं, लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम है, सिक्योरिटी छीन रहे हैं। वो पक्ष के आदमी को पूरा सिक्योरिटी कवर पूरा है, तो जो विपक्ष के हैं उनके पास कहीं नहीं, वो सरकारी बंगलों में रह रहे हैं। फ़र्क भी देखिए ना, भाजपा के एडमिनिस्ट्रेशन या यूटी एडमिनिस्ट्रेशन उनके लिए वेंटिलेटर का काम कर रही है, वेंटिलेटर करते हैं, मैंडेट किसी के पास नहीं उद्घाटन करने का, फिर क्यों जाते हैं एक्सट्रीम? किसी के पास मैंडेट है सरकारी बिल्डिंगों में रहने का? चीफ जस्टिस भी थक गया बार बार नोटिस में, तो कहाँ पे वो लोग? तो Jammu Kashmir की अपनी पोजीशन है और हम कोशिश करेंगे कि आम आवाम की आवाज़ को बुलंद करने के लिए, और मिसमैनेजमेंट है, मिसट्रस्ट लोगों का हो गया। अब टूरिज्म में Jammu में तीस करोड़ आया था, चार करोड़ खर्चा, अब तो तीन महीने में कौन खर्च पाएगा? अगर पैसा आएगा वापस चला जाएगा तो उस पैसे का फ़ायदा क्या? ग्राउंड में विजिबल चेंजेस क्या है? कहीं पे भी कोई ऐसी चीज़ दिखाई नहीं दी आपको, आर्टिफिशियल दिखाई नहीं दी आपको। वर्ल्ड लेवल का जू का कोई बड़े पैमाने पे प्रोग्राम यहाँ पे नहीं है। आपके कई जगह पे रोज़गार लोगों का छीना गया। तो हर जगह पे हर सेक्टर में जो लोग परेशान हैं, महंगाई ने तो कमर तोड़ के रख दी। उसी महंगाई की <coughs> के चलते हुए हिमाचल में जो बदलाव आया, अब वही बदलाव Jammu Kashmir में, हिंदुस्तान में भी आएगा। जो जयपुर की रैली थी, कांग्रेस की महारैली, इसका विरोध करने के लिए महंगाई का लोगों ने कितनी तादाद में हिस्सा लिया, वो वो वेव, वो क्रांति हर एक हिंदुस्तान के कोने कोने में जाएगी।
भले से अगर हम बात करें तो कहते हैं करनी और कथनी में बहुत फ़र्क होता है, लेकिन जिस तरीके से भाजपा सरकार एक झूठे आश्वासन ही देती हुई आई है, अगर हम बात करें उसमें मेट्रो रेल प्रोजेक्ट की बात करें या ये आश्वासन भी दिया गया था भाजपा प्रेसिडेंट की तरफ से कि रविंद्र रैना आए थे और कहा था कि हरि सिंह की के जन्म दिवस पर छुट्टी होगी, लेकिन वो भी एक झूठे आश्वासन की तरह ही सामने आया।
मैं कहता हूँ ये आज झूठ बोलने वाले डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने बोला, हाल ही में उनके अध्यक्ष ने बोला अभी छुट्टी करवाएंगे, तो जब घर में जाते हैं भूल जाते हैं। और छुट्टी कराना क्या है कि जिन लोगों ने महाराजा हरि सिंह की बनाई हुई रियासत की धज्जियाँ उड़ा दी, टुकड़े कर दिए, वो छुट्टी कहाँ से कर पाएंगे? <coughs> अगर उनको इतना प्रेम होता तो महाराजा हरि सिंह की छुट्टी के लिए बात करते। कांग्रेस के वक्त में ये मांग अगर खुल के आती ज़रूर करते। कांग्रेस ने ही महाराजा हरि सिंह की इमेज को, उनकी कंट्रीब्यूशन को समझा। आज बड़ा तवी में अगर पुतला वहाँ पे उनका स्टैचू यहाँ पे लगा है तो कांग्रेस ने उसकी पहचान की तो लगा है। आज गांधीनगर में बहु फोर्ट में पुलिस स्टेशन के सामने उनका स्टैचू लगा तो कांग्रेस ने पहचान की। आज पुराना तवी ब्रिज को अगर नाम तब्दील करके महाराजा हरि सिंह के नाम पे रखा गया तो कांग्रेस ने रखा। आज लोग समझते हैं कि कांग्रेस दूरंदेशी थी, लोगों की भावनाओं की कदर करती थी, लेकिन ये सत्ताधारी लोग सत्ता में आते हुए ईगो में फंस जाते हैं। किसानों से माफ़ी नहीं मांगनी, चाहे सासों से शहादत दे दे। आप बताओ, जिस परिवार के आदमी चले गए उसका कौन जिम्मेवार है? उनको कंपनसेट पूरा करें। कोरोना के सिलसिले में जो लोग मरे उनका कंपनसेट करें। तो कहीं पे भी जो ये दावे करते थे उनके दावे खोखले साबित हुए और भाजपा के मुंह से एक लफ्ज़ नहीं निकाला कि Jammu Kashmir को रियासत का दर्जा देंगे। सिर्फ वेरी सून Statehood will be restored very soon. वो वेरी सून कब आएगा? आपके पास तो law and order problem control नहीं हो रही। अगर कोई बात करे तो भाषण देंगे अमित शाह जी तो Jammu Kashmir में बिल्कुल परिंदा भी पर नहीं मार सकता। तो जैबन का हालात देखो, पुलिस की फायरिंग के साथ लोगों को शहादत हो गई और आए दिन टारगेटिंग किलिंग हो गई। तो ये सिलसिला यहाँ पे जारी है, इसको समझने की ज़रूरत है और हम उम्मीद करते हैं कि लोग आज महसूस करेंगे कि इनकी करनी और कथनी में कितना फ़र्क है। महंगाई काबू नहीं कर सकते, रेत बजरी का रेट प्रॉपर तौर पे भी मैनेज नहीं कर पा सकते, बिजली को प्राइवेट कर दिया, पानी के स्मार्ट मीटर, तो ये सिलसिला कब तक यहाँ पे चलेगा? लोग तंग है, इसलिए लोग बदलाव चाहते हैं और हमें उम्मीद है कि आइंदा असेंबली का चुनाव हो, क्योंकि Jammu Kashmir एक बॉर्डर रियासत रही रही है, ये आम रियासतों की तरह नहीं। यहाँ पे हर एक चीज़ को बड़ा बारीकी से देखने की ज़रूरत है, जो शायद सेंटर गवर्नमेंट के लोग जो है वो देख नहीं रहे। सत्तर मंत्रियों को भेजते हैं, तीस मंत्रियों को भेजते हैं, आउटपुट क्या है? हमारा ही स्टेट एक्सचेकर क्या टूरिस्ट डेस्टिनेशन बन पाए Jammu में? क्या पंजाबी बोलने वाले लोगों को ऑफिशियल लैंग्वेज दे पाए? लोगों की डिमांड थी ना। बात करते ये बात वो करते हैं जो लोग मानते नहीं। अब किसानों के लिए बिल किसानों ने मांगा नहीं, इन्होंने ठोपा और फिर वापस माफ़ी मांग ली। डोमिसाइल हम लोगों ने मांगा नहीं, इन्होंने डोमिसाइल हमें ठोपा। यूटी हमने मांगी नहीं, इन्होंने यूटी तो तो ये ऐसे अनहेल्दी डिसीजन जो लेते हैं जिसमें Jammu Kashmir की जनता में गुस्सा है और उम्मीद करते हैं कि बदलाव के सिलसिले में चौड़ी मांग करते हैं कि फौरी तौर पर असेंबली के चुनाव आए, लोग बैलेट का इस्तेमाल करें और बैलेट का इस्तेमाल करते हुए अपना नज़रिया लोगों के सामने रख दें, जिस ढंग से हिमाचल के लोगों ने रखा।
भल्ला साहब, भाजपा का कहना है कि आने वाले चुनावों में जो सीएम होगा वो भाजपा का ही होगा और भाजपा पचास से पार होगी, और वहीं पर देखने को मिल रहा है कि चुनावों में भी देरी की जा रही है।
ये मुंगेरी लाल के सपने, दिन को अगर सपने देखें तो सपने में कौन सा खर्चा लगता है? ये कांग्रेस थी जिसने सतारह आदमियों पे ऊपर भी चीफ मिनिस्टर गुलाम नबी आज़ाद साहब को बना दिया, अपोजिशन का लीडर बना दिया। तो ये बातें बड़ी करते थे, पचास पच्चीस से तो ज़्यादा होनी नहीं, तो फिर भी पीडीपी वालों को छः साल की टर्म दे दी। उस वक्त कहाँ पे,
उनका कहना है पचास से पार होगी।
कहाँ पचास से पार हो गई? जो हालात हैं, हर घर में रोज़गार छीना गया, लोगों के आप रोड्स को वाइडनिंग करते हुए लोगों के रोज़गार के ज़रिए आप छीन लेते हो, उनके बाकी साधन छीन लेते हो, कहीं पे बिजली प्राइवेट करके, महंगाई, टोल प्लाजा, दूसरी चीज़ें करके, तो कहाँ पे लोग उनको वोट देंगे? अगर वोट देने होते तो दो सौ सत्तर में से कितने डीडीसी के मेंबर इनके बने? अगर वहाँ पे नहीं ले सकते तो कहाँ पे उनको हुकूमत बनेगी? और लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, इसलिए हम चाहते हैं कि फौरी तौर पे असेंबली के चुनाव की घोषणा कर दें। जो डिलिमिटेशन की आड़ में ये डिले कर रहे हैं, मैं समझता हूँ इसके माध्यम से लोगों में गुस्सा और बढ़ता चला जा रहा है।
प्रेसिडेंट, Working President होने के नाते लोगों से क्या अपील रहेगी आपके आने वाले समय में?
लोगों का तो समर्थन हम लेंगे, लोगों को अपील करेंगे, हमारे लोगों का साथ यहाँ पे दे दीजिए, हम मिलजुल के इस कारवां को बढ़ाएंगे और लोगों की दिक्कतों के लिए आवाज़ उठाएंगे ताकि लोगों की दिक्कतों का समाधान कहीं ना कहीं मिल पाए। जो भाजपा के रहते हुए पावरफुल होने के नाते सरकार इनकी लोगों की दिक्कतें बढ़ती चली जा रही हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ रमन भल्ला साहब, जिनका साफ तौर पर कहना है कि लोगों की तकलीफ़ों को सुलझाने के लिए हमेशा कांग्रेस जो है उनके सामने उनका साथ बन के उनके साथ रहेगी। इसी के साथ आप मुझे दीजिए इजाज़त और देखते रहिए Universal News Timeline.